भारतिये क्रिकेट इतिहास की वो पांच सबसे शन्मनाक घटनाएं जब अपने ही साथी खिलाडियों से लड़ बैठे ये भारतिये क्रिकेट एक टीम गेम है इसमें जब तक खिलाडियों के बीच आप सी रिष्टें सही नहीं होंगे तब तक टीम को सफलता मिलना बहुत भारतिये टीम के खिलाडियों के बीच मनमुटा की बात सामने आई है और कई बार तो हमने भारतिये खिलाडियों को मैदान में ही आपस में भिरते हुए देखा है आज हम भी आपको अपने इस खास लेक में भारतिये खिलाडियों के आपस में बिरनेवा मनमुटा की घटन के बारे में ही बताएंगे भजी ने जड दिया ठा श्रीसंद को थपड भरतिये टीम के आफ ब्रेक्स्पिनर हरभजन सिंग और श्री संत के बीच थपड़ कांड हुआ था IPL 2008 में हर भजन ने श्री संत को थपड़ मांच दिया था जिसके बाद श्री संत मैदान पर ही जम करोने लगे थे और हर भजन को पुरे IPL 2008 से निशाशिद कर दिया था कामबली ने सचिन पर लगाए थे आरोप वैसे तो सचिन और कामबली की दोस्ती की मिसाले दी जाती थी लेकिन इस दोस्ती पर तबदरार आ गई थी जब विनोध कामबली ने एक रेलेटी शो पर सचिन पर यह आरोप लगाया था कि उन्होंने उनके क्रिकेट करियर को बचाने पर उनका सपोर्ट नहीं किया इसके बाद से ह सचिन और कामबली के बीच मन मुटाव पैदा हो गया अजहर की कप्तानी से चिड़ते थे शास्त्री भारतिये टीम के कोच रविवार और पूर्व भारतिये कप्तान मोहमद अजहरुदीन के बीच 36 का आंकड़ा रहा है अजहरुदीन पर बनी बायोपिक फिल्म अजहर मे गे थे रायरड़ू, आईपी एल 2016 के एक मैच में भारतिये टीम के दो खिलाडी हर भजन सिंगो और अमबाती रायरड़ू के बीच भी जड़प देखने को मिली थी, तब दरसल हर भजन की एक गेंद पर रायरड़ू ने मिस फील्डिंग कर दी थी, जिसके बाद हर भजन की सबसे चर्चित लड़ाईयों में से एक है, आईपी एल 2013 में जब RCB और KKR का मैच खेला जा रहा था, तब कोहली के आउट होने पर गंभीर जोश में कुछ बोल बैठे थे और यह बात कोहली को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी जिसके बाद कोहली गंभीर से बिढ़ने लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सबसक्राइब करना ना भूले शुक्रिया